आज हम आटा का biscuit बनाएँगे, बिना अंडा का बनाएँगे और बिना ओवन का बनाएँगे। काफ़ी आसान तरीके से बताएँगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पर ले रहे हैं एक मिक्सिंग बॉल और उसमें ऐड कर रहे हैं one by four cup butter. आप चाहे तो यहाँ पर रिफाइंड ऑयल का इस्तेमाल भी कर सकते हैं या फिर घी भी ले सकते हैं। इसके बाद हम यहाँ पर ऐड करेंगे हाफ कप चीनी का पाउडर और इसके बाद इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना है। तब तक मिक्स करेंगे जब तक ये क्रीमी हो जाए। अब हमारा काफ़ी अच्छे तरीके से मिक्स हो चुका है। इसके बाद अब हम यहाँ पर ऐड करेंगे आटा। आटा लेना है यहाँ पर एक कप। इसके बाद अब ऐड करना है हाफ टी स्पून बेकिंग पाउडर। इसके बाद हम ऐड करेंगे हाफ टी स्पून बेकिंग सोडा। अब इसके बाद काफ़ी अच्छे तरीके से इसे मिक्स कर लेना है। अब यह काफ़ी अच्छे तरीके से मिक्स हो चुका है। इसके बाद अब हम ऐड करेंगे दूध। दूध ले रहे हैं हम यहाँ पर वन बाई फोर्थ कप। दूध डालने के बाद इसे गूंदना है। हमें तब ऐसा गूंदना है जैसे कि हम रोटी के लिए गूंदते हैं, बिल्कुल वैसा ही तैयार करना है। अब हमारा काफ़ी अच्छे तरीके से यहाँ गूंधा चुका है, बिल्कुल मुलायम सा। अब इसके बाद अब हम यहाँ पर लेंगे कुछ आटे और आटे डालने के बाद यहाँ पर फिर से हम जो आटे के लिए biscuit के लिए तैयार किए थे वो रखना है और इसे अब बेलना है। अब हम यहाँ पर बेल रहे हैं, बिल्कुल रोटी जैसा पतला नहीं बेलना, हल्का मोटा रहे और हल्का पतला सा रहे। अब ये काफ़ी अच्छे तरीके से हमारा बिला चुका है। अब हम इसे biscuit का शेप देंगे। कुछ इस तरीके से पहले कट कर लेना है। अब हम यहाँ पर कट कर चुके हैं। इसके बाद अब हम साइड से पहले हटा लेना है ताकि biscuit का अच्छा शेप बना रहे। अब इसे हम एक biscuit का शेप बना चुके हैं। इसी तरीके से हम और साइड का कट कर लेंगे ताकि हमारा और भी biscuit काफ़ी अच्छे तरीके से तैयार हो जाए। अब हमारा बीच में देखेंगे biscuit का शेप बन चुका है और साइड साइड से इसे निकाल देना है और इसे दोबारा बेल लेना है। अब यहाँ पर हम biscuit पे डिज़ाइन बना रहे हैं। अगर आप करना चाहते हैं तो करें, आप चाहे तो यहाँ पर टूथपिक से भी कर सकते हैं। अब हमारा डिज़ाइन काफ़ी अच्छे तरीके से बन जा रहा है। इसके बाद अब हम यहाँ पर ऐड करेंगे चीनी। चीनी यहाँ पर ले रहे हैं हम थोड़ा सा, आप ऐसे करके हल्का हल्का ऊपर से डाल सकते हैं। आप अपने मुताबिक ही डालें कैसा चीनी खाना पसंद करते हैं। थोड़ा चीनी ज़्यादा डालने से टेस्ट काफ़ी अच्छा लगता है। अब हम काफ़ी अच्छे तरीके से यहाँ पर चीनी ऐड कर चुके हैं। अब हमारा तैयार हो चुका है। इसके बाद अब हम यहाँ पर ले रहे हैं एक केक टिन और केक टिन में यहाँ पर हम ऐड करेंगे हाफ टी स्पून रिफाइंड ऑयल। इसके बाद चारों साइड तेल को लगा लेना है ताकि यहाँ पर biscuit चिपके ना। अब तेल हमारा काफ़ी अच्छे तरीके से लग चुका है केक टिन में। आप चाहे तो यहाँ पर कोई बेकिंग ट्रे भी ले सकते हैं या फिर कोई प्लेट भी ले सकते हैं। इसके बाद अब हम यहाँ पर biscuit ऐड करेंगे। अब हमारा biscuit हम दिखा देते हैं कैसा है। यहाँ पर ज़्यादा मोटा भी नहीं है और ज़्यादा पतला भी नहीं है।
कुछ इस तरीके से है। अब इसे अब केक टिन में हम ऐड कर दे रहे हैं। केक टिन में उतना ही डालें जितना स्पेस हो। हमारा यहाँ पर टोटल आठ डाल दे रहे हैं, हमारा उतना ही स्पेस है। अब इसके बाद अब हम एक पतीला ले रहे हैं। आप चाहे तो पतीला की जगह प्रेशर कुकर भी ले सकते हैं और इसमें हम ऐड कर दे रहे हैं एक स्टैंड और इसे ढककर पाँच मिनट तक हाई फ्लेम में रहने देना है। अब पाँच मिनट अब हमारे पूरे हो चुके हैं। पाँच मिनट के बाद अब हम यहाँ पर केक टिन को ऐड कर दे रहे हैं। फ्लेम यहाँ पर बिल्कुल लो ही रखनी है और तीस मिनट तक इसे ढककर रखेंगे। तीस मिनट के बाद अब हम यहाँ पर देखेंगे हमारा कैसा तैयार हुआ है। अब इसे हम निकाल लेंगे और पूरे तरीके से इसे ठंडे होने देंगे। एक घंटे तक ठंडा होने देना है। अगर गरम-गरम खाएँगे तो biscuit बिल्कुल अच्छा नहीं लगेगा। अब इसे देखते हैं, काफ़ी आसानी तरीके से हमारा निकल गया है। यहाँ जला बिल्कुल नहीं है और चिपका भी नहीं है। इसी तरीके से हम दूसरे को भी निकालेंगे। अगर आप इसे ज़्यादा पतला बेलते हैं तो फ्लेम में 20 मिनट तक ही रहने दें, क्योंकि वो जल जाएगा, ज़्यादा पतला रहेगा तो। अब दूसरे को हम निकाल कर देखते हैं तो ये भी काफ़ी आसानी तरीके से हमारा निकल जा रहा है। ये भी जला नहीं है और बहुत ही अच्छे तरीके से तैयार हो चुका है। अब इसे हम तोड़ कर देखते हैं हमारा biscuit कैसा तैयार हुआ। तो ये काफ़ी अच्छा और क्रंची तैयार हुआ है। एक बार इसे हम फिर से तोड़ कर देखते हैं हमारा biscuit कैसा तैयार हुआ है। तो यहाँ पर देखते हैं काफ़ी आसानी तरीके से टूट चुका है। हमारा biscuit बिल्कुल क्रंची है। हमारा आटा का biscuit बहुत अच्छे तरीके से बन चुका है। तो आप घर पे ज़रूर ट्राई करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक और कमेंट देना बिल्कुल भी ना भूलें।